Season four episode four start होता है। ये एक फ्लैशबैक सा सीन है। इसमें Mike अपना जो बेटा होता है उसके साथ ड्राइवे पर काम कर रहा होता है। वो अपने बेटे को उस ड्राइवे पर जो सीमेंट होता है उस पर अपना नाम लिखने देता है। सपोर्ट ग्रुप में ये सब वो बता रहा होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि एक गैंग होती है, वहाँ गस के आदमी डिलीवरी करके आते हैं। ये एक न्यू टेरिटरी होती है। नेक्स्ट सीन में सॉल अपने बेड में उठता है और उसे कॉल आया हुआ होता है। वो एक फ़ोन स्टोर का होता है और उसे वहाँ जॉब मिल चुका होता है। सॉल जब शेव कर रहा होता है तो किम उसे बोलती है कि मैं एक साइकोलॉजिस्ट को तुम्हें रेफर कर सकती हूँ। सॉल हैरान होता है और उससे पूछता है कि मुझे क्या ज़रूरत पड़ेगी किसी साइकेट्रिस्ट की। सॉल को लगता है कि मैं कुछ जॉब नहीं कर रहा इसलिए किम उसे बोल रही होगी। फिर वो उसे बोलता है कि मुझे जॉब मिल चुका है। उसने जो मोबाइल शॉप के ओनर को बताया हुआ होता है मैं जॉब नहीं लेने वाला होता, इसी के बारे में वो बोलता है कि मैं मुझे अब जॉब मिल चुका है और मैं ऑफ़र लेने वाला हूँ। फिर वो उस जॉब को ले लेता है। किम हमें फिर कोर्ट रूम में दिखाई गई है। ये कोर्ट रूम का सेशन जब ख़त्म होता है तो जज उसे बुला लेता है। जज उससे पूछताछ करता है कि तुम अब क्या कर रही हो। जज को लग रहा होता है कि एच एच एम में वो अभी भी काम कर रही है और अपना टाइम वेस्ट वो इस कोर्ट रूम में कर रही है, ऐसा जज को लग रहा होता है। किम फिर उसे बोलती है कि मैं सोलो प्रैक्टिशनर बन चुकी हूँ, मुझे एक बड़ा केस मिल चुका है मेसा वर्डे का। जज भी इससे इम्प्रेस्ड हो जाता है। जज फिर बोलता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक केस है। वो फिर उसे बोलता है कि एक लड़की है जो प्रेग्नेंट थी, उसकी जब प्रेगनेंसी हो गई तो उसके बाद हॉस्पिटल की गलती से वो कोमा में चली गई है। ये हॉस्पिटल की गलती थी तो इसलिए हॉस्पिटल उसे केयर नहीं रख रही। उसकी फैमिली की सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है कि वो उसे सपोर्ट कर सके। उस लड़की का केस तुम्हें लेना चाहिए। ये जो केस उसे वो बताता है ये एक पिक्चर की स्टोरी होती है। किम भी ये पहचान लेती है। फिर जज उसे बोलता है कि ये कोई मूवी नहीं है जिसमें तुम्हें ऐसा केस मिल सके। तुम मेरे कोर्ट रूम में केसेस ढूंढ रही हो और तुम्हें यहाँ ऐसा कुछ भी नहीं मिलने वाला। तुम्हें लग रहा होगा कि तुम लॉयर हो तो तुम्हें लोगों की हेल्प करनी चाहिए, पर 99% ये नहीं हो रहा होता। बहुत सारे लॉयर्स ने मिस्टेक की है और तुम ये मिस्टेक ना करो, इसलिए मैं तुम्हें ये सब बता रहा हूँ। जज उसे बोलता है कि तुम्हें जो पैसे मिल रहे हैं ऐसे बहुत सारे पैसे तुम्हें कमाने चाहिए। अगर तुम मुझे फिर से कोर्ट रूम में दिखी तो मैं तुम्हें केसेस दे दूंगा और तुम्हें वो कंपलसरी करने ही पड़ेंगे। जब जब फिर से कोर्ट रूम में आता है फिर भी किम वहाँ से नहीं जाती। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि सपोर्ट ग्रुप में जो लेडी थी जिसके साथ Mike बात कर रहा था, अब उसके साथ वो ब्रेकफास्ट कर रहा होता है। वो Mike को डेट के लिए पूछती है। एक कंसर्ट होता है, वहाँ उसे ले जाना चाहती है। Mike बोलता है कि आज सपोर्ट ग्रुप है तो इसलिए मैं नहीं आ सकता। सपोर्ट ग्रुप में एक आदमी होता है, वो फिर Mike को बोलती है कि उस आदमी की हमें मदद करनी चाहिए, उसका हमें फ्रेंड्स बनना चाहिए। Mike बोलता है कि उसे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, वो अच्छा है। तो उसे पूछती है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। Mike बोलता है कि उसकी वाइफ मर गई है, ये जो स्टोरी उसने बताई है ये मेकअप उसने की है, उसकी वाइफ एग्जिस्ट ही नहीं करती। वो उसे बोलती है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है। Mike बोलता है कि वो जब हमेशा स्टोरी बनाता है वो हमेशा वो अलग हो जाती है।
Mike उसे बोलता है कि अगर तुम सपोर्ट ग्रुप में आओगी तो मैं तुम्हें प्रूव कर सकता हूँ। वो जब भी झूठ बोलता है वो अपनी व्रिस्ट को हाथ लगाता है, वो भी इसके लिए मान जाती है। सॉल फिर हमें मोबाइल के शॉप में काम करता हुआ दिखता है। वहाँ कोई भी कस्टमर्स वगैरह नहीं होते तो उस शॉप के ओनर को वो कॉल करता है। ओनर उसे बोलता है कि जो ब्रांच हमने तुम्हें दी है वहाँ ज़्यादा कस्टमर्स नहीं होते, दूसरे ब्रांचेस में होते हैं, पर वो उसे वहाँ जॉब नहीं देने वाले होते। थोड़े वीक्स के बाद दूसरे शॉप में ट्राई करने वाले होते हैं। जिस गैंग के पास गस के आदमियों ने डिलीवरी दी थी, उसी गैंग के पास Nacho ट्विंस को लेकर आता है और बोलता है कि ये वही लोग थे जिन्होंने मुझ पर हमला किया था। फिर वो दोनों गाड़ी से गन निकालते हैं और अंदर चले जाते हैं। बहुत सारे गन शॉट्स हमें सुनाई देते हैं। Nacho भी गन निकाल लेता है। उसके वूंड अभी भी भरे नहीं होते, फिर भी वो उन्हें बचाने के लिए अंदर जाता है, उन्हें कवर करता है और वो दोनों ट्विंस सब लोगों को अंदर जाकर मार देते हैं। उसमें से एक ट्विंस को कंधे पर गोली लगती है, पर ये ज़्यादा सीरियस नहीं होता। गस फिर सब रिपोर्ट लेने के लिए आता है। Nacho का इन्फेक्शन अब बढ़ रहा होता है। Nacho फिर उसे बोलता है कि तुम्हें वो टेरिटरी चाहिए थी, इसलिए तुमने उस गैंग को वाइप अप करने के लिए मुझे बोला था। ये अब टेरिटरी गस को मिलने वाली होती है क्योंकि कार्टेल अब सालामांका को ये टेरिटरी नहीं देगा। सपोर्ट ग्रुप जब होता है तो Mike उस आदमी को रंगे हाथों पकड़ लेता है, उसे बहुत ही झापता है और फिर वो आदमी वहाँ से चला जाता है। Mike फिर उन्हें बोलता है ये स्टोरी मेकअप कर रहा था, ये तुम लोगों की सबकी सिंपैथी गेन करना चाहता था और वो राइट प्लेस पर आया था। तुम सब लोग एक दूसरे का जो दर्द है इस दर्द पर फीड कर रहे हो। ये बहुत ही घटिया चीज़ होती है बोलने के लिए। तो अब ये सपोर्ट ग्रुप का किस्सा यही ख़त्म हो जाता है। Nacho के फादर अपने घर आते हैं। Nacho उनके घर पर आया हुआ है ये उन्हें पता होता है, पर Nacho कैसा है उन्हें दिख नहीं रहा होता। वो Nacho को बोल रहे होते हैं कि तुम अब घर से निकल जाओ। Nacho को वो जब देखते हैं तो वो बहुत ही परेशान हो जाते हैं। वो 911 को कॉल करते हैं, पर Nacho उन्हें बताता है कि मेरी सेफ्टी के लिए तुम्हें कुछ भी नहीं करना है। Nacho बोलता है कि मुझे सिर्फ यहाँ थोड़ी देर तक आराम करने दो। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Mike अपना जो सिक्योरिटी काम होता है वो कंटिन्यू कर रहा होता है। सॉल फिर जिस आदमी ने उस स्टैचू को चुराया होता है उस आदमी के पास जाता है, उसके पैसे लेने के लिए वो वहाँ गया हुआ होता है। वो आदमी उसे पैसे दे देता है। फिर सॉल उसे बताता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए और भी काम हो सकता है। वो आदमी उसे बोलता है कि डॉक्टर से तुम मेरा नंबर ले सकते हो। सॉल उससे पूछता है कि ये नंबर को क्या हो जाएगा। वो बोलता है मुझे नंबर चेंज करने पड़ते हैं, प्राइवेसी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, कौन सुन रहा होगा ये हम पता नहीं कर सकते। सॉल को फिर आइडिया आता है, अपने शॉप पर वो जाता है और पूरे ग्लासेस को पेंट करता है। उस ग्लासेस पर वो बड़े अक्षरों में लिखता है कि यहाँ प्राइवेसी बेची जाती है। इससे कस्टमर्स अट्रैक्ट होते हैं, इसके लिए सॉल ने किया होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि Mike को गस ने मिलने के लिए बुलाया होता है। गस Mike को बोलता है कि तुमने मुझसे हेल्प मांगी थी और फिर भी तुमने सलामंका को कुछ होने दिया।
तुम्हें पता था कि Nacho सालामांका के साथ ये सब करने वाला है, फिर भी तुमने मुझे इन्फॉर्म नहीं किया। Mike गस को बोलता है कि सालामांका को मैं ना मारूं, ऐसा तुमने मुझसे मुझे बोला था। सालामांका की पर्सनल सेफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट तुमने मुझे नहीं दिया था। Mike फिर उसे बोलता है कि तुमने मुझे जिस काम के लिए बुलाया है उस काम को मुझे सीधे सीधे बोल दो, मुझे घुमा फिरा कर बात करना अच्छा नहीं लगता। गस फिर उसे काम बताता है। यही एपिसोड खत्म हो जाता है और ये काम हमें नेक्स्ट एपिसोड में पता चलेगा।